आप जानते हैं salaar के ट्रेलर में एक जगह पर प्रभास कहते हैं, बस इतना ही नहीं साहब, प्रशांत नील 22 दिसंबर को जो सौगात लेकर आ रहे हैं salaar की शक्ल में, उसमें बस इतना ही नहीं है। जितनी परतें आप कुरेदेंगे, जितनी परतें आप निकालेंगे, salaar एक मास्टरपीस के तौर पर दिखाई दे रही है। हेलो, वेलकम, खुशामदीद, नमस्कार। आप देख रहे हैं FilmyBaten with Abhisar. FilmyBaten with Abhisar. तो दोस्तों, salaar का ट्रेलर आ गया है और मुझे ऐसा लगता है फिल्म मेकर्स को ये ट्रेलर रिलीज के 2 या 3 दिन पहले नहीं बल्कि काफी पहले जारी करना चाहिए था। सबसे पहले ये ट्रेलर कहता क्या है, आप जानते हैं इस ट्रेलर की सबसे खूबसूरत बात यह लगी, इसमें आपको साफ तौर पर दो चीजें दिखाई देती हैं। सबसे पहली बात, ये दो दोस्तों की कहानी है, प्रभास और पृथ्वीराज सुकुमार, इन दोनों की कहानी है दोस्तों। और साथ ही इस कहानी को बैकग्राउंड दिया गया है पर्शियन एम्पायर का, यानी कि उस जमाने में पर्शियन एम्पायर में राजा महाराजा किस तरह से काम किया करते थे, और यह सिर्फ प्रशांत नील की सोच से निकल सकता है। ये दोनों फैक्टर्स इस एक्शन थ्रिलर में ऐसी जान भर देते हैं कि मैं दावा कर सकता हूं दोस्तों, जो वादा ये ट्रेलर हमें कर रहा है महज इन फैक्टर्स के आधार पर, अगर इस पर खरी उतरती है ये फिल्म, तो 22 दिसंबर को ऐसा तूफान आने वाला है, ऐसा तूफान आने वाला है जिसके सामने सब धराशायी हो जाने वाले हैं। सब यानी सब धराशायी हो जाने वाले हैं। आप जानते हैं इस ट्रेलर के जरिए यह फिल्म इतनी महान, इतनी बड़ी क्यों दिखाई देती है? क्योंकि यह कोई सड़क छाप एक्शन फिल्म नहीं है। इसमें आपको एक कॉन्टेक्स्ट दिया जाता है, एक बैकग्राउंड दिया जाता है कि किस तरह से पर्शियन एम्पायर में जब सुल्तान को लड़ाई करनी पड़ती थी तो वो सुल्तान सिर्फ अपनी सेना पर डिपेंडेंट नहीं होता था, अपने सेना पर निर्भर नहीं करता था। वो सुल्तान अपने एक सीक्रेट वेपन, अपने एक उस सिपह salaar पर विश्वास करता था जो उसे अपनी तमाम जंगों में जीत दिलवाता था। और इस फिल्म में सुल्तान यानी पृथ्वीराज के सीक्रेट वेपन है प्रभास। और प्रभास की जो एंट्री होती है ना दोस्तों, आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं कि cinema हॉल किस तरह से फट पड़ने वाला है। इस फिल्म में आप प्रशांत नील की जो पिछली फिल्म थी ना kgf, उसके रॉनेस को महसूस करेंगे, उसकी गर्मी को महसूस करेंगे। क्योंकि देखिए, लुक के हिसाब से salaar और kgf बिल्कुल लगभग एक सी दिखाई देती हैं, मगर बावजूद इसके salaar आपके अंदर क्यूरियोसिटी पैदा करती है। इसमें एक और डायलॉग है जो पृथ्वीराज कहते हैं कि जो कैलकुलेट नहीं किया जा सकता, मैं ऐसा पागल लेकर आया हूं। और यहीं पर इस कहानी का ट्विस्ट है, क्योंकि जैसे जैसे आप इस ट्रेलर के एंड में पहुंचते हैं तो ट्रेलर खुद ही कहता है कि आखिर कैसे दो दोस्त, दो जिगरी दोस्त जानी दुश्मन बन गए। इसका मतलब क्या हुआ कि खंसार में पृथ्वीराज के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती थी, सुल्तान के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती थी, और उस चुनौती से बचने के लिए वो अपने दोस्त यानी प्रभास को लेकर आते हैं। वो ले तो आते हैं, मगर ये एक ऐसा पागल है जिसे कैलकुलेट नहीं किया जा सकता, और यहीं पर मामला पेचीदा हो जाता है। इस कदर पेचीदा हो जाता है कि दोनों के बीच में एक जंग शुरू हो जाती है। आप जानते हैं, अब तक हम सब सोच रहे थे कि क्या salaar kgf यूनिवर्स का हिस्सा है। नहीं साहब, अब प्रशांत नील ने एक इंटरव्यू में साफ कर दिया है कि kgf यूनिवर्स और salaar यूनिवर्स ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। उन्होंने इस बात को भी स्वीकार किया कि मैं जानता हूं ये अफवाह पिछले दो सालों से चल रही है, मुझे इस पर क्लैरिफिकेशन देना चाहिए था, स्पष्टीकरण देना चाहिए था, और क्लैरिफिकेशन ना देना मेरी गलती थी। सुनिए प्रशांत नील क्या कह रहे हैं, फिर मैं उसकी चर्चा करता हूं।
People started comparing it to the tones that I had set in, uh, uh, kgf, and they started drawing all these theories out. I, I think this came a long time before, uh, the teaser came out. I think about a couple of years back itself, they said that this must be from the universe of kgf. It was my mistake that, you know, I did not come out and say it loud enough. There's no part of Salaar that has a connection with kgf.
दरअसल प्रशांत नील यहां माफी जरूर मांग रहे हैं, मगर यह बहुत ही क्लेवर मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है, और मैं आपको बताता हूं क्यों। क्योंकि देखिए, जब salaar अनाउंस हुई थी और जब फैंस के सामने salaar आई थी, तब उसको लेकर इतना क्रेज नहीं था। तो salaar में क्रेज पैदा करने के लिए शायद जानबूझकर इस अफवाह को बढ़ावा दिया गया था कि यह kgf यूनिवर्स का हिस्सा है। इससे salaar को फायदा हुआ, लोगों में क्यूरियोसिटी बढ़ती गई, और अब यह आलम है कि आप salaar के बारे में जो भी क्लैरिफिकेशन दे दो, क्योंकि प्रशांत नील ने कह दिया कि kgf से उसका कोई लेना देना नहीं है, अब चाहे जो भी क्लैरिफिकेशन दे दो, जनता 22 दिसंबर को टूट पड़ने वाली है। इसमें एक डायलॉग भी है जहां श्रुति हासन कहती है, wait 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 wait, I need a drink. शराब है क्या? इस फिल्म को देखने के बाद I hope लोग अधिक शराब नहीं पिएंगे, मगर ये ट्रेलर आप में इस कदर नशा पैदा कर रहा है कि अब आप क्यूरियस हो गए हैं, अब आपके अंदर उत्सुकता के शेर जाग पड़े हैं कि भैया हर कीमत पर मुझे 22 दिसंबर को फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखना है। ये ट्रेलर साबित करता है कि Prashanth Neel is a master of his art. Prashanth Neel एक माइस्ट्रो हैं। किस खूबसूरती से उन्होंने एक एक्शन फिल्म में हिस्ट्री को भी शामिल कर दिया है, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी दे दिया है पर्शियन एम्पायर का जिक्र करके। और जैसे मैंने कहा ना, ये सिर्फ एक एक्शन थ्रिलर नहीं है, ये एक इमोशनल कहानी भी है दो जिगरी दोस्तों की, जो बाद में जाकर जानी दुश्मन बन जाते हैं।
FilmyBaten With Abhisar.